हाई, मेरा नाम डेविड है और आप देख रहे हैं दिललन टॉप भुश्पुरी फिल्मों की स्टार हैं अक्षरा सिंग दर्भंगा में एक शो के दोरान मीडिया से मदत माही थी कहा था कि कुछ लोग हैं जो अक्षरा का फिल्मी करियर खत्म करने पर तुले हैं उन्हें धमकी भरे कोन करवाय जा रहे हैं सोसल मीडिया पर भी कुछ लोग एक जूट होकर उनके खिलाप इमेज खराब करने का अभियान चला रहे हैं लेकिन ये कुछ लोग कौन है इसका जिक्र अक्षरा ने तब नहीं किया था अब अक्षरा ने कहा है कि ना चाहते भी उस बेक्ती का नाम लेना पड़ रहा है वो बेक्ती कौन है? वो बेक्ती हैं पौण सिंग पौण सिंग भोजपोरी फिल्मों के स्टार हैं लाली पॉप लागे लू जैसे गाने से फेमस हुए हैं पौण सिंग और अक्षरा सिंग ने पिछले साल तक साथ काम किया था कुछ फिल्मे थी, कुछ म्यूजिक वीडियो थे अक्षरा का कहना है कि वो 2018 तक पौण सिंग के साथ रिलेशन्सिप में थी जब पौण सिंग की शादी हुई तो अक्षरा जो है कि इस रिष्टे से बाहर आ गई अक्षरा के मुताबिक इसके बाद से ही उनका सोशन्स शुरू हो गया अक्षरा सिंग ने मुंबई के एक पुलिस इस्टेशन में पौण सिंग के खिलाफ पे फायार दर्ज करा दी है अक्षरा ने IPC की धारा 304 और 509 के तहत मामलाग दर्ज कराया है अक्षरा का आरोप है कि पौण और उनके परिवार ने सोशल मीडिया पर उनकी इछवी खराब की और जान से मारने की धमकी देने के साथ ही भद्दे कमेंट्स किये हैं अक्षरा का ये भी कहना है कि सोषल मीडिया पर आपती जनक तस्वीरे और वीडियो कोश्ट किये जा रहे है पावन सिंग जेल भी जा सकते हैं। आकिर पावन सिंग हैं कौन। भोजपूरी का एक गाना है लॉली पॉप लागे लू जिसका सुरू में हमने जिक्र किया था। गाना इतना फेमस हुआ कि बॉलिवोड स्टार से लेकर कई सारे लोग इस पर ठुमके लगाते हैं। एक और गाना है टेनिस इस्टार सानिया मिर्जा की नाम पर लिखा गया है। ये भी UP में बहुत पेमस हुआ। यूपी बिहार में बचने वाले डीजे पर पवन सिंग के गाने खुब बसते हैं, इन गानों ने पवन सिंग को घर-घर में पहुंचाया है, पवन सिंग भजपूरी के स्टार हैं, पवन सिंग बिहार के आरा के रहने वाले हैं, वीजेपी से भी चुड़े हैं, केंद्रिय म देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करिए और अगर अब तक आपने हमारा आप डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड करिए मैं हूँ डेविड और कैमरे के पीछे हैं रुखानी खबरों में भी आ गया है पहले आओ पहले पाव आफर दी ललन टाप एप एंडराइट पर है ना तो न्यूज का खयाल करो सबसे पहले इंस्टाल करो